आज हम बनाना सीखेंगे शॉर्ट ग्लासेस। ये खाने में बहुत टेस्टी होता है और ये लगभग पचास साठ रुपए के आसपास सेल होता है। जब भी हम केक बनाते हैं, केक का ये जो डोम पोर्शन हम लोग का वेस्टेज हो जाता है। आज हम इसी डोम पोर्शन से ग्लासेस बनाएँगे। सबसे पहले मैंने केक को क्रम कर लिया है। अब थोड़े से ब्लैक कलर का चोको चिप्स और वाइट कलर का चोको चिप्स ले लिया। अब क्रीम को पाइपिंग बैग में भर लिया। अब एक ग्लास ले लिया। अब इस ग्लास के अंदर इस क्रम को डालते हैं। आपको सारी लेयर बराबर रखनी है। अब इसको थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। अब इसके अंदर थोड़े से एसेंस सिरप डालेंगे। अब क्रीम को इसके ऊपर अच्छे से दे देंगे। आपको बाहर से अंदर के तरफ़ देना है। अब इसके ऊपर थोड़े से चोको चिप्स डाल देंगे। अब फिर से केक के क्रम डालेंगे। हाथ से थोड़ा सा प्रेस कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा एसेंस सिरप डालेंगे। अब इसके ऊपर क्रीम को स्प्रेड करेंगे। अभी इसके ऊपर थोड़े से चॉप्ड चॉकलेट डालेंगे। अब फिर से क्रम डालेंगे। फिर से इसके ऊपर क्रीम को स्प्रेड कर देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे क्रीम के फ्लावर भी बना सकते हो। अब इसके ऊपर थोड़े से चोको चिप्स डाल देती हूँ, वाइट वाले और ये डार्क वाले। आप चाहो तो यहाँ पे चॉप्ड चॉकलेट भी दे सकते हो। अब मैं इसके अंदर एक गार्निशिंग रख देती हूँ। इसके ऊपर थोड़े से चॉप्ड चॉकलेट डाल देंगे। आप चाहो तो यहाँ पे एक चेरी रख सकते हो, इससे इसकी लुक और भी बहुत सुंदर लगेगा। अभी इसके ऊपर एक ढक्कन लगा देते हैं।
आप चाहो तो अपना नेम स्टिकर भी इसके ऊपर लगा सकते हो। आप देखे होंगे मेले में स्टॉल में ऐसा ग्लासेस रखा रहता है, कहीं पे चॉकलेट का बना होता है और कहीं पे प्लेन। मैंने इसको प्लेन में बनाया है। अगर आपको चॉकलेट क्रीम से बनाना है तो आप चॉकलेट क्रीम से भी इसको बना सकते। अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।